दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी दर्शकों का weather alert information में। तो जैसा कि दोस्तों हमने आपको बताया था कि उत्तर भारत के तमाम हिस्सों पर बारिश होगी, पहाड़ी राज्यों पर भारी बर्फबारी होगी, साथ ही मैदानी हिस्सों पर भी बारिश रिकॉर्ड की गई। उसके बाद ये बारिश देश के पूर्वी राज्यों पर पहुंची और पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल और साथ ही उत्तरी छत्तीसगढ़, इन भागों पर तेईस फरवरी तक हल्की बारिश रिकॉर्ड की गई। बिहार के हिस्सों पर इस दौरान एक दो स्थानों पर तेज बारिश हुई और कहीं-कहीं पर यहाँ पर ओलावृष्टि भी रिकॉर्ड की गई थी। पर लेकिन बारिश का जो दौर शुरू हुआ था वो अभी खत्म होने वाला नहीं है, क्योंकि एक नया दौर एक बार फिर से देश के मध्य राज्यों से शुरू होगा, जिनमें मध्य प्रदेश और साथ ही विदर्भ, मध्य महाराष्ट्र और उड़ीसा, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल और बिहार, इन भागों पर आपको एक बार फिर से बारिश का एक नया दौर 26 और 27 फरवरी को देखने को मिलेगा। तो चलिए जानते हैं विस्तार से देश के किन राज्यों पर बारिश होने की संभावना है। तो दोस्तों देखिए, ये 25 फरवरी का मौसम पूर्वानुमान है, जिसमें आप देख सकते हैं कि एक नया डब्ल्यूडी जम्मू कश्मीर के पास आ पहुंचा है और इसके प्रभाव की वजह से जम्मू कश्मीर और साथ ही हिमाचल प्रदेश पर हल्की बारिश या बर्फबारी होने की संभावना है। एक सर्कुलेशन है जो एक मध्य प्रदेश और साथ ही छत्तीसगढ़ के ऊपर बना हुआ है। एक एंटी साइक्लोन है जो इस समय बंगाल की खाड़ी पर डेवलप है। ये एंटी साइक्लोन यहाँ बंगाल की खाड़ी से नमी वाली हवाओं को यहाँ मध्य भारत पर पहुँचे भेजेगा और यहाँ ये सारी चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र अपनी तरफ इन हवाओं को खींचेगा। इसके प्रभाव की वजह से मध्य प्रदेश के पूर्वी हिस्से, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और हमारे विदर्भ, साथ ही कुछ मध्य महाराष्ट्र के हिस्से और उड़ीसा, इन भागों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना दिखाई दे रही है। बारिश का ये स्पेल इन भागों पर 25 फरवरी की शाम से शुरू होगा। धीरे धीरे इन भागों पर ये बारिश और भी बढ़ने की संभावना है। देश के जो उत्तरी राज्य है, इन भागों पर जो मैदानी हिस्से हैं, जिनमें पंजाब से लेकर हरियाणा, दिल्ली और पश्चिमी उत्तर प्रदेश, साथ ही राजस्थान, गुजरात और उत्तरी मध्य प्रदेश, इन भागों पर आप देखिए यहाँ पर कोई भी हलचल होती दिखाई नहीं दे रही और यहाँ पर मौसम बिल्कुल साफ बना रहेगा। पर लेकिन जैसे कि आज 24 फरवरी को इन भागों पर ऊंचाई वाले बादल छाए हुए हैं, इसी तरीके से इन भागों पर 25 फरवरी को भी हाई क्लाउड देखने को मिल सकते हैं। देश के दक्षिणी राज्यों पर भी आप देखिए कि इस एंटी साइक्लोन की वजह से कुछ नमी वाली हवाएं बंगाल की खाड़ी से तमिलनाडु के हिस्से पर पहुंच रही है और यहां पर इनकी वजह से कुछ हल्की बारिश होने की संभावना है। जबकि तटीय कर्नाटक, आंतरिक कर्नाटक और अन्य भागों पर कोई भी हलचल नहीं होगी और वहां पर मौसम साफ रहेगा। 26 फरवरी के मौसम को देखें तो आप देख सकते हैं कि एक नया डब्ल्यूडी और काफ़ी जो प्रभावी है वो एक बार फिर से उत्तर भारत की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके प्रभाव की वजह से एक बार फिर से उत्तर भारत और मैदानी राज्यों पर मौसम बदलेगा और यहाँ पर आपको बारिश देखने को मिलेगी। पर लेकिन 26 फरवरी को जम्मू कश्मीर पर हल्के से मध्यम बारिश होने और बर्फबारी होने की संभावना है। जबकि मैदानी हिस्से जिनमें पंजाब से लेकर हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश और साथ ही मध्य प्रदेश और राजस्थान, गुजरात, इन भागों पर मौसम साफ रहेगा और यहाँ पर कोई भी हलचल होती हुई हमें 26 फरवरी को नहीं दिखाई दे रही।
पर लेकिन चूँकि जैसा हमने आपको बताया था कि देश के मध्य राज्यों पर बारिश का दौर शुरू हो जाएगा और 26 फरवरी को इस एंटी साइक्लोन की वजह से साथ ही ये इस चक्रवाती वायु के क्षेत्र के प्रभाव की वजह से मध्य महाराष्ट्र और साथ ही हमारे विदर्भ, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ इन भागों पर मौसम बदलेगा और इन भागों पर 26 फरवरी को हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना दिखाई दे रही है। विदर्भ और मध्य महाराष्ट्र पर इस दौरान एक दो स्थानों पर तेज बारिश भी हो सकती है और यहाँ पर 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से तेज हवाएँ भी चलने की संभावना है। चूँकि नमी वाली ये हवाएँ बंगाल की खाड़ी से देश के दक्षिण राज्यों पर भी जा रही है, इसलिए तमिलनाडु और केरल, साथ ही तटीय कर्नाटक और आंतरिक कर्नाटक इन भागों पर भी बादल छा सकते हैं और हो सकता है कि इन भागों पर एक दो स्थानों पर बादलों की गर्जना के साथ हल्की बारिश हो जाए। जबकि बिहार, इन बिहार पर हल्की बारिश होगी और पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड इन भागों पर मौसम साफ रहेगा, पर लेकिन झारखंड पर एक दो स्थानों पर हल्की बारिश से हम इनकार नहीं कर सकते। पूर्वोत्तर भारत में पहुँचे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कई स्थानों पर बारिश और बर्फबारी होने की संभावना है, जबकि जो दक्षिणी हिस्से है इन भागों पर एक दो स्थानों पर ही हल्की बारिश हो सकती है। अंडमान सागर पर पहुँचे तो यहाँ पर भी कोई खास Weather एक्टिविटी होती होती दिखाई नहीं दे रही, इसलिए इन भागों पर भी मौसम साफ रहेगा। 27 फरवरी के मौसम को देखें तो देश के उत्तरी राज्य साथ ही साथ ही मध्य भारत के हिस्से इन भागों पर Weather एक्टिविटी बढ़ जाएगी। एक नया WD जम्मू कश्मीर के पास आ पहुंचेगा, साथ ही इसके प्रभाव की वजह से एक चक्रवाती वायु का क्षेत्र यहाँ पश्चिम राजस्थान के ऊपर डेवलप हो चुका है। एक एंटी साइक्लोन है जो यहाँ पर लगातार नमी वाली हवाओं को मैदानी हिस्सों की तरफ पुश करेगा, इसलिए इन भागों पर आपको जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड पर कई स्थानों पर बारिश और बर्फबारी 27 फरवरी को देखने को मिलेगी। साथ ही मैदानी हिस्सों पर भी एक बार फिर मौसम बदलेगा और पंजाब और हरियाणा पर हल्की बारिश होने की संभावना रहेगी। साथ ही पश्चिमी राजस्थान पर भी इस इस दौरान हल्की सी बारिश होने की संभावना हमें दिखाई दे रही है। पश्चिम उत्तर प्रदेश में भी इस दौरान हो सकता है कि एक दो स्थानों पर बादल छा जाए और बादलों की गर्जना के साथ यहाँ पर भी हल्की बारिश होती हुई हमें दिखाई दे रही है। पूर्वी उत्तर प्रदेश साथ ही बिहार इन भागों पर मौसम साफ रहेगा, पर लेकिन चूंकि ये एंटी साइक्लोन यहाँ से नमी वाली हवाओं को लगातार मध्य भारत की तरफ पुश कर रहा है, इसलिए मध्य प्रदेश और हमारे साथ ही विदर्भ, मध्य महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ इन भागों पर 27 फरवरी को बारिश बढ़ जाएगी और यहाँ पर कई स्थानों पर हल्के से मध्यम बारिश और इस दौरान हो सकता है कि एक दो स्थानों पर यहाँ तेज बारिश के साथ ओलावृष्टि भी हो जाए। इन भागों पर तेज बारिश तो होगी ही होगी, साथ ही बारिश के साथ साथ इन भागों पर 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से तूफानी हवाएं भी चल सकती है।
ये एंटी साइक्लोन लगातार नमी वाली हवाओं को देश के दक्षिणी राज्यों पर भी पुश कर रहा है, इसलिए इन भागों पर भी तमिलनाडु पर मौसम बदलेगा और यहाँ भी आपको हल्की बारिश देखने को मिलेगी। तटीय कर्नाटक, आंतरिक कर्नाटक और केरल पर इन हवाओं का प्रभाव कोई खास हमें होता दिखाई नहीं दे रहा, इसलिए इन भागों पर मौसम साफ रहेगा, पर लेकिन एक दो स्थानों पर हल्की बारिश से इनकार हम नहीं कर सकते। पूर्वोत्तर भारत पर आप देखिए कि यहाँ पर जो बारिश पहले हो रही थी वो अब रुक जाएगी, पर 27 फरवरी को इन भागों पर सिर्फ अरुणाचल प्रदेश के ऊंचाई वाले हिस्सों पहाड़ियों पर ही आपको हल्की बर्फबारी देखने को मिलेगी। शेष राज्यों पर कोई हलचल नहीं होगी और मौसम साफ रहेगा। इन शॉर्ट आपको ये बता दें कि देश के राज्यों में 27 फरवरी को कई स्थानों पर बारिश होने की संभावना है। ये एंटी साइक्लोन यहाँ से लगातार नमी वाली हवाओं को पुश करता रहेगा, साथ ही चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र इन हवाओं को अपनी तरफ खींचता रहेगा। इसलिए देश के उत्तरी राज्य और मध्य भारत पर मौसम बदलेगा और यहाँ पर आपको 27 फरवरी को कई स्थानों पर बारिश देखने को मिलेगी।